नमस्कार में पूजा गौर आप देख रहे हैं न्यूसरूम पोस्ट भारत चमतकारों से भरा देश है यहां के प्रशलित मंदिरों की कई ऐसी कहानियां हैं जो काफी प्रसिद्ध हैं जो उन्हें अद्गुत भी बनाती हैं अपने इनी कहानियों और मानिताओं की वज़ा से देश-विदेश में इने पहचान भी मिली हैं कई जगह तो ऐसी हैं जिनके बारे में वैज्ञानिक काफी लंबे समय से शोत कर रहे हैं लेकिन अभी तब उन्हें सफलता हाथ नहीं लगी हैं ऐसे ही चमतकारी मंदिरों में से एक है राजिस्तान के धौलपुर में इस्तित अचलेश्वर महादेव मंदिर इस मंदिर की कहानी मानिता और भगवानशित के दर्शन अपने आप में ही बहुत महत्व रखते हैं कहा जाता है कि इस मंदिर में स्थापित शिवलिंग दिन में तीन बार अपना रंग बदलते हैं इस बारे में कभी रिसर्च किये जा चुके हैं लेकिन अभी तक इस बात का कोई भी तार्तिक प्रमाण नहीं मिल पाया है इसके लावा ऐसी मानेता है कि इस मंदिर में स्थापित शिवलिंग के दर्शन करने और भगवान की पूरे विधी विधान से पूजा करने से युवक युवतियों की शादी में आ रही बाधाये खतम हो जाती है और उन्हें मन्चाहा जीवन साथी भी मिल जाता है चंबल के बिहडों में स्थापित इस मंदिर के शिवलिंग का रंग दिनों दिन लाल तो पहर को केसरिया और रात को सामला हो जाता है सेक्डो साल पुराने इस मंदिर के विशय में कहा जाता है कि एक बार इस शिवलिंग को बाहर निकालने के उद्देश्च से खुदाई की गई लेकिन खुदाई करते करते लोग ठक गए और ठक कर चूड हो गए लेकिन इसके दूसरे छोड का पता नहीं लगा सके ऐसे में यहां मंदिर का रिर्मान कर दिया गया शिवलिंग के अचल होने के कारण इस मंदिर का नाम अचलेश्वर महादे पढ़ गया यह तो थी चमतकारी शिवलिंग से जूड़ी कहानी आपको हमारे वीडियो कैसा लगा हमें लाइक कमेंट शेयर करके जरूर बताएं साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने ना बोले आपसे फिर मुलाकात होगी किसी नई वीडियो के साथ नमस्कार